कलर्स के पॉपुलर सीरियल नीमा में हमने अब तक देखा है तुलिका सिया की जासूसी करने सिया के बैंक जाती है और शिव से सवाल जवाब करती है, पर वहां पर नीमा आ जाती है। वहीं नीमा तुलिका को वार्निंग देती है, पर तुलिका कहती है मैं अकाउंट खुलवाने आई थी बैंक में, जिस पर नीमा कहती है अकाउंट खोलने घर से इतनी दूर, झूठ मत बोलो, पूरे मुंबई में तुझे बस सिया के बैंक में ही आना था। पूरी जिंदगी तुमने मुझे सताया है, अब मेरी बच्चियों की तरफ अगर तुमने आंख उठाकर भी देखा तो पछताओगी। आगे शिव की वाइफ नीमा और उसकी बेटियों को डिनर पर इनवाइट करती है और वो सिया की तारीफ करती है। वहीं शिव की वाइफ कहती है मैं और शिव आपके घर आते हैं डिनर के लिए। आगे पारस अपनी माँ से कहता है मैं और मिताली दोनों एक दूसरे को नहीं जान पा रहे हैं और मिताली खुद से ही एंगेजमेंट कैंसिल कर देगी। वेल, आगे नीमा सिया को उसकी सैलरी देती है और कहती है ये अपने फ्यूचर के लिए सेव करके रख। हम यहाँ पर सिया को इमोशनल होते हुए देखते हैं। वेल, वहीं हम दोस्तों आगे देखते हैं कि मुंबई में दंगे शुरू हो जाते हैं और ये बात सिया को पता चलती है। आगे शिव और सिया नीमा को ढूंढने निकलते हैं। वहीं हम देखते हैं कि नीमा बहुत डरी हुई होती है और उस पर एक आदमी हमला करने ही वाला होता है कि सिया और शिव कार लेकर आते हैं और नीमा को बचा लेते हैं। वहीं हम देखते हैं कि सिया नीमा से कहती है मैंने आपसे बहुत बदतमीजी से बात की और आपने चुपचाप सुन लिया, मैं बदतमीज और बेवकूफ दोनों हूँ। आगे नीमा माफ कर देती है। आगे सुरेश बबीता मैडम की नकली हीरे का हार को असली बताकर आशा के हाथों में रख देता है। वहीं पारस के घर मिताली के घर वाले आते हैं और कहते हैं पारस हमारी बेटी से मिले और कहे कि उनका कोई मेल नहीं है और सगाई करने का मतलब ही नहीं बनता। आगे पारस के पापा पारस को सूरत वाली फैक्ट्री भेज देते हैं। वहीं पारस के पापा कुछ गंदी प्लानिंग करते हैं पारस के खिलाफ। वेल, सुरेश का प्लान सक्सेसफुल हो जाता है और आशा उस हार को चुराती है और काम से भाग जाती है। पर अगले दिन ही आशा वापस आती है काम पर, क्योंकि उसे पता चलता है कि हार नकली होता है और उसे ये भी पता चलता है कि ये सब सुरेश की चाल होती है। यहाँ एपिसोड खत्म हो जाता है। अब ऐसे में देखना यह है कि सुरेश क्या नीमा को काम पर वापस बुला पाता है। जानने के लिए देखना ना भूलें Nima Denzongpa. टेलीविजन की लेटेस्ट अपडेट्स और चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।